हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चूहों को घर से भगाने के लिए एक बहुत ही गजब की टिप, जो आज से पहले आपने कहीं नहीं देखी होगी। क्योंकि जब हमारे घर में चूहे हो जाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं, महंगे महंगे कपड़ों को काट देते हैं और खाने पीने की चीज़ों में भी बहुत नुकसान करते हैं। आपने देखा होगा जहाँ पर भी हमारे खाने पीने की चीज़ें होती हैं वहाँ पर चूहों का आना जाना हो ही जाता है और फिर वो जब जाते हैं ना तो वहाँ पर अपनी गंदगी छोड़कर चले जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे घर में बीमारियाँ का खतरा बढ़ जाता है। और जहाँ पर चूहे होते हैं वहाँ पर सांप आने का खतरा तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो हम नहीं चाहते हमारे घर में ऐसा कुछ हो। तो चलिए इसी के लिए हम एक बहुत गज़ब की टिप तैयार कर लेते हैं, जिससे कि हमारे घर के चूहे सब बाहर चले जाएँ और हमारे घर में एक भी चूहा नज़र ना आए। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ बूंदी के लड्डू, क्योंकि आपको लोग सबको पता होगा कि बूंदी के लड्डू जो होते हैं ना वो चूहों की फेवरेट डिश होती है। तो हमें ऐसी ही चीज़ से इस रेमेडी को तैयार करना है जिससे कि हमारे घर के सारे चूहे घर से बाहर चले जाएं। हम बूंदी के लड्डू खिलाकर ही आज अपने घर से सारे चूहों को बाहर भगाएंगे। अब आप लोग सोच रहे होंगे बूंदी के लड्डू तो चूहों को बहुत पसंद होते हैं, तो इसे खाने के बाद वो बाहर क्यों जाएंगे, वो तो और ज़्यादा अंदर आएंगे। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। जब हम इसको तैयार करके अपने चूहों के लिए नाश्ता तैयार करेंगे ना, तो बस उसे खाने के बाद वो बाहर ही नज़र आएंगे। तो यहाँ पर मैंने पाँच लड्डू लिए हैं, लेकिन मैं इससे दो लड्डुओं से रेमेडी तैयार करूँगी। आप चाहें अगर आपके घर में ज़्यादा चूहे हैं तो आप पांचों लड्डू का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मुझे सिर्फ दो लड्डुओं की ज़रूरत है, तो मैं दो लड्डुओं से ये रेमेडी तैयार करूँगी। और इसके लिए हम पहले इन लड्डुओं को ना फोड़ कर इनका चूरन बना लेंगे। जब तक मैं इनका चूरन बना रही हूँ तब तक आप लोग मुझे वीडियो में कमेंट कर कर बताइए कि आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, किस गांव या किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मुझे भी पता चले कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुँची और आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए, मैंने यहाँ पर ना चूरन को फोड़ कर तैयार कर लिया है लड्डुओं को। अब ये लड्डुओं का ना चूरन एकदम बनकर तैयार है, क्योंकि हमने एकदम फ्रेश लड्डू लिए हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं। कोशिश कीजिएगा लड्डू फ्रेश हों। अगर आपके लड्डू थोड़े बहुत दिन के रखे हुए हैं तो कोई बात नहीं, आप उसमें हल्का सा घी डाल दीजिए, जिससे कि ये लड्डू एकदम फ्रेश जैसे हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने इनको फोड़ कर तैयार कर लिया। अब इनको हम साइड में रख देंगे और इनके लिए हमें क्या बनाना है जिससे खाने के बाद चूहे घर से बाहर चले जाएं, क्योंकि लड्डू खाने के लिए तो वो आएंगे, लेकिन हमें बाहर भी भगाना है, उन्हें बुलाना नहीं है। तो हम उसके लिए क्या लगेंगे, तो इस प्लेट को पहले साइड में रखेंगे। उसके बाद हम लेंगे अपने घर में जो हमारे घर में फिनाइल की गोलियां होती हैं ना, जो हम अपने कपड़ों में रखते हैं, वो गोलियां लेंगे। तो यहाँ पर मैं एक गोली लूँगी। आपको लगता है अगर आप ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ज़्यादा लीजिएगा। मैंने यहाँ पर दो लड्डुओं के लिए लिया है, तो जितना मेज़रमेंट मैं दो लड्डुओं के लिए बता रही हूँ वो उतना है। अगर आपको ज़्यादा लेना है तो आप इसकी मात्रा बढ़ा दीजिएगा। तो यहाँ पर मैं एक नेफ्थलीन की गोली लूँगी और उसे कूट कर पीस कर तैयार कर लूँगी। जब वो गोली कूट कर पीस कर तैयार हो जाएगी, उसके बाद हम उसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे। उसके बाद हम इस रेमेडी को तैयार करेंगे। तो पहले मैं यहाँ पर इन टैबलेट्स में से एक टैबलेट फोड़ कर तैयार कर लेती हूँ। और जैसे ही हमारी टैबलेट फोड़ कर तैयार हो गई है, अब इसमें हम एक चीज़ और मिक्स करेंगे। पहले हम इस टैबलेट को निकाल लेते हैं एक कटोरी में।
और जो ये फिनाइल की गोली होती है ना, ये बहुत ही पावरफुल होती है। इसकी जो स्मेल होती है बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, जिसको चूहे अगर खा लेते हैं ना तो वो भागते ही नज़र आते हैं। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच के करीब पाउडर तैयार कर लिया है और इसमें हम एक चम्मच ही मिला लेंगे सर्फ, जो डिटर्जेंट पाउडर होता है ना वो, क्योंकि हमें दोनों चीज़ की मात्रा जो है ना वो बराबर बराबर रखनी है। एक नेप्थलीन की गोली थी तो हमने यहाँ पर एक एक चम्मच ही भरकर सर्फ यूज़ करेंगे। आप सर्फ कोई भी यूज़ कर सकते हैं, आपके घर में जो भी हो। अगर सर्फ नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, कपड़े धोने वाला जो साबुन होता है ना वो एक चम्मच के करीब इसमें ग्रेट कर कर बारीक ग्रेटर से ऐड कर लीजिए। अब इन दोनों चीज़ों को हम कर लेंगे मिक्स। मिक्स बहुत अच्छे से करना है, बिल्कुल भी एक दूसरे में अच्छे से मिल जाना चाहिए बहुत बढ़िया तरीके से। तो अभी हमारा पाउडर हो गया है मिक्स और अब इसको हम कर देंगे साइड में और जो हमने लड्डुओं का पाउडर फोड़ कर तैयार किया था ना उसको ले लेंगे। अब हम उसका और इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे, अगर आप इसे ऐसे ही मिला देंगे ना तो चूहे बिल्कुल नहीं खाएंगे, ना खाएंगे और ना जाएंगे। तो पहले हम क्या करेंगे, थोड़ा सा लड्डू का जो चूरन है ना वो हाथ में लेंगे और उसमें से इसे थोड़ा सा फैला लेंगे उंगली की मदद से बहुत अच्छे से, जैसे हम कचौड़ी वगैरह बनाते हैं ना उस तरह से। तो यहाँ पर मैंने ये इसको फैला लिया है और इसमें ये थोड़ा सा हम पाउडर रखेंगे और स्टफिंग भरकर तैयार करेंगे। जैसे हम कचौड़ियों के अंदर स्टफिंग भरते हैं ना उस तरीके से लड्डुओं के अंदर हम इसकी फिनाइल की और सर्फ की स्टफिंग तैयार करेंगे और इसके छोटे-छोटे लड्डू बना, बना देंगे। इसी तरह से हम अपने सारे जितना भी हमारा ये पाउडर है ना इसके सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। और छोटे-छोटे ही बनाने हैं, ज़्यादा बड़े-बड़े मत बनाइएगा वरना वो बाहर बाहर से खा के चले जाएंगे, उनको अंदर की स्मेल आएगी भी नहीं। तो मैं इस तरह से अपने सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लूँगी। और हमारे ना इस तरह से सारे छोटे-छोटे लड्डू बनकर हो गए हैं तैयार। और अब इन लड्डुओं को ना हम वहाँ पर रखेंगे जहाँ पर हमारे घर में चूहों का ज़्यादा आना जाना रहता है, जैसे कि बेड के नीचे, अलमारी के पीछे, किचन में, ऐसी जगह पे रखिए जहाँ पर चूहे इजीली इनको खा सकें। और इनको जब चूहे एक बार खाएंगे ना तो बस वो सीधे बाहर ही नज़र आएंगे, क्योंकि लड्डुओं की स्मेल से ना वो खाने के लिए मजबूर हो जाएंगे और वो इनको खाने के लिए ज़रूर आएंगे। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और ध्यान रखिएगा कि अपने घर में साफ़ सफाई का भी बहुत ज़्यादा हमें ध्यान रखना चाहिए। और जब हम शाम को खाना पीना बनाकर फ्री हो जाते हैं तो अपने किचन को और सभी जगहों को साफ़ करना ना भूलें। और ख़ासकर अपने डस्टबिन को रात में ही साफ़ करके रखना चाहिए, क्योंकि जब हमारा डस्टबिन में कचरा भरा रहता है ना तो उसको खाने के लिए हमारे घर में चूहे ज़रूर आते हैं। तो चलिए मिलूँगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.